हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। आज बात करेंगे कि किस तरीके से कैरियर के केस में, जब हम Astrology और numerology में कैरियर की बात करते हैं तो कैरियर के केस में कैसे prediction की जाती है। ठीक है, जैसा कि आप जानते हैं कि Astrology में, Astrology के अंदर अगर हम बात करते हैं पॉजिटिव कॉम्बिनेशंस की, तो क्या होते हैं Astrology के अंदर सिक्स एंड इलेवन। अगर आपको कोई नहीं पता तो आप मेरी प्लेलिस्ट में जाके सर्च कर सकते हैं, आपको बहुत सारे वीडियोस मिल जाएंगे इसके बारे में। नेगेटिव कॉम्बिनेशन फाइव एट ट्वेल्व, सिक्स एट ट्वेल्व। अब ये सिक्स एट ट्वेल्व के साथ सिक्स ट्वेल्व, सिक्स एट, ये कोई भी कॉम्बिनेशन नेगेटिव होते हैं, एट ट्वेल्व, ठीक है, ये तो आपको सबको पता है। बट इनका इम्पैक्ट कैसे आता है, अब होता क्या है, फॉर एग्जाम्पल, जस्ट एक एग्जाम्पल से ये समझते हैं। ये एक चार्ट मैंने रैंडमली जो भी मेरे पास सेव था मैंने उसको लिया हुआ है। ये है इनका numerology चार्ट, ठीक, यहाँ पे इनकी डेस्टिनी सिक्स है। अब हम आते हैं कि किस तरीके से prediction की जाती है। सपोज कीजिए हम बात कर रहे हैं अभी इनके अगर हम बात करें किसी पॉजिटिव प्लेनेट की, यहाँ पे मुझे पॉजिटिव प्लेनेट दिख रहा है केतु। क्यों केतु पॉजिटिव है? क्योंकि सिक्स इलेवन आ रहा है और कोई नेगेटिव चीज है नहीं। और यहाँ पे मैं एक नेगेटिव प्लेनेट जो मुझे दिख रहे हैं अभी, जुपिटर, मैं बहुत रैंडमली कोई भी ले रहा हूँ, एंड मरकरी, ये नेगेटिव है, ठीक है। वीनस न्यूट्रल है, ये फिफ्टी फिफ्टी है, ये अच्छा है, ये अच्छा है, ये खराब है, ये खराब है और ये खराब है, इसके साथ ये अच्छा है, ठीक है। मैं लेकिन अभी जुपिटर एग्जाम्पल के लिए मैं आपको जुपिटर और मरकरी के एग्जाम्पल से समझाऊंगा। फॉर एग्जाम्पल आज के टाइम पे अगर हम अभी चार्ट पे भी देख जाएंगे, मेन चार्ट पे भी जाएंगे, इनको महादशा चल रही है मरकरी की, इसके अंदर आ गया जुपिटर, तो क्या होगा, क्या रिजल्ट आएगा? क्योंकि यहाँ पे मरकरी नेगेटिव है, जुपिटर भी नेगेटिव है, तो ये है कहीं ना कहीं लॉस इन कैरियर। बट क्या ऐसा होगा? सिर्फ Astrology देखेंगे तो हाँ ऐसा होगा, बट हम यहाँ पे बात करेंगे साथ साथ numerology. अगर इस टाइम पे numerology ठीक हो गई, ठीक है, numerology ठीक है, पॉजिटिव है, मतलब है कि थोड़ा सा उसमें स्ट्रेंथ होना जरूरी है, तो जॉब लॉस नहीं होगा। होगा क्या फिर? कैरियर में प्रॉब्लम आएगी। फिर ये कैरियर में क्या प्रॉब्लम आएगी? जॉब में इनकन्वीनियंस रहेगी, बिजनेस करते हैं तो उतनी सेल नहीं होगी, उतना टर्नओवर नहीं होगा। लेकिन अगर इस टाइम पे numerology अच्छी है तो वो एक स्टेबल इनकम रखेगी। जैसे जॉब में है, जॉब में अगर सिर्फ Astrology की बात करें तो जॉब लॉस हो सकता है, लेकिन numerology अगर पॉजिटिव होगी तो जॉब लॉस नहीं होगा एटलीस्ट, ठीक है। तो इस तरीके से अंतर आता है। नॉर्मली हमें दोनों को ही मिक्स करना, यही रीजन है कि दोनों को मिक्स करना जरूरी होता है। तो एक एक्चुअल चार्ट पे चलते हैं और फिर देखते हैं क्या होता है।
देखिए इस टाइम पे आ, जो मरकरी के अंदर जुपिटर ही चल रहा है, मरकरी भी नेगेटिव, जुपिटर भी नेगेटिव, अभी दोनों नेगेटिव हैं, it may lead to job loss. लेकिन मुझे पता है कि इस टाइम पे इनकी numerology पॉजिटिव है, तो हम इनको क्या prediction देंगे कि आपकी अभी जॉब लॉस तो नहीं होगा, बट येस आपको आपकी आ, जो वर्क एरिया है वहाँ पे इनकन्वीनियंस हो सकती है, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं तो फिर बहुत सारी ये होगा कि सेल अपॉर्चुनिटी लॉस में हो सकती है, बहुत अच्छी ग्रोथ नहीं रहेगी, ठीक सी रहेगी। अब डिपेंड करता है numerology कितनी पॉजिटिव है। अगर numerology न्यूट्रल हो गई तो, तो फिर काम खराब हो गया। numerology अगर पॉजिटिव है और बहुत स्ट्रांग है, ठीक है, क्योंकि इसमें ना ये जो अगर जैसे आपने मेरी numerology के वीडियो देखे होंगे क्लासेस के, तो मैंने उसमें बताया हुआ है कि इस तरीके के चार्ट ये है कि ये, ये बेस चार्ट स्ट्रांग है, ये बेस चार्ट स्ट्रांग है। अब जितने ज़्यादा यहाँ पे टेन इलेवन होंगे, जैसे ये पॉजिटिव है और ये पॉजिटिव है, उसके बाद सैटर्न पॉजिटिव, तो इस टाइम पे ना ग्रोथ बहुत ज़्यादा होगी। बट इस टाइम जब ये जुपिटर और मरकरी आया तो ग्रोथ में, सॉरी ग्रोथ तो नहीं होगी लेकिन लॉस कम होगा। रीजन बीइंग कि numerology का बेस चार्ट स्ट्रांग है। अब बेस चार्ट स्ट्रांग होने से ऐसा नहीं होता कि हमेशा ही चीज़ें अच्छी होंगी। अब महादशा और अंतर्दशा पे डिपेंड करता है numerology के अंदर कि उस टाइम पे वो बेस चार्ट को कितना और वो महादशा स्ट्रेंथन कर रही है या फिर वो उस बेस चार्ट को वीक कर रही है। अगर वो स्ट्रांग बना रही होगी तो आप उतना ही ज़्यादा ग्रो करेंगे। यही रीज़न है कि हर एक का दस ग्यारह, हर एक के पॉजिटिव और प्लेनेट होते हुए भी दो लोग हैं उनके सेम, मान लीजिए सैटर्न दोनों का पॉजिटिव है तो उन दोनों को डिफरेंट रिजल्ट मिलते हैं। ये रीजन है उसका। अब आते हैं नेक्स्ट चीज पे। अब फॉर एग्जांपल मरकरी है, ठीक है, अब हम चलते हैं इधर, मरकरी के अंदर सैटर्न। अच्छा टाइम, टाइम थोड़ा सा टाइम कब सुधरेगा? टाइम तब सुधरेगा जब मरकरी के अंदर सैटर्न आएगा। सैटर्न बहुत पॉजिटिव है यहाँ पे, सिक्स इलेवन पूरा का पूरा चार्ट में दिखता है और काफी पॉजिटिव है। लेकिन मरकरी करेगा क्या? जैसे कि आपने वीडियोस में देखा होगा जो मैंने पुराने बनाए हैं, अगर आपने देखे हैं तो आप जानते होंगे कि भाई ये ना बहुत ज़्यादा जब अनटिल अनलेस यहाँ पे मरकरी है तो एक बड़ी ग्रोथ नहीं देगा, एक बड़ी ग्रोथ ये होने नहीं देगा। ऑल्दो ये ग्रोथ लेके आएगा बट ये बहुत बड़ी ग्रोथ नहीं होने देगा। लेकिन एक बेस्ट टाइम की हम बात करें जो 2027 के बाद आएगा, जैसे ही केतु आएगा, अगर इस टाइम पे numerology पॉजिटिव हुई, numerology पॉजिटिव हुई तो ये इनको एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ देगा। तो हम ये कह सकते हैं कि बेस्ट टाइम जो आएगा वो केतु में आएगा, और जो ये टाइम जो टाइम सुधरेगा वो टाइम सुधरेगा आप मान के चल सकते हैं अक्टूबर 2024 के बाद, राइट। अनटिल अनलेस जुपिटर है तो वो कोई बहुत ज़्यादा कुछ करने नहीं देगा। ध्यान रखिएगा राहु आएगा तो राहु सिक्स एट है, सिक्स एट हमेशा स्ट्रगल बढ़ाता है, ठीक, तो एट ट्वेल्व खर्चा बढ़ाता है। तो this was all about astrology और numerology को मिक्स करना कैरियर के केस में। इसी तरीके से बाकी में भी मिक्स होता है जब हम हेल्थ की बात करते हैं, जब हम प्रॉपर्टी परचेज की बात करते हैं, हम नेचर की बात करते हैं, मैच मेकिंग की बात करते हैं, तो वो सब चीज़ें Astrology और numerology ऐसे ही मिक्स करके ही prediction की जाती है। सो अगर आपको ये कंटेंट अच्छा लगा हो तो please let me know in the comment section. और अगर आप किसी और चीज़ पे वीडियो चाहते हैं तो प्लीज़ ज़रूर से ज़रूर बताइएगा, मैं उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा। Thank you so much.